क्या आप छोटे छोटे प्रॉफिट बुक कर कर थक चुके हो? क्या आपको कोई ऐसी स्ट्रैटेजी की तलाश है जो आपको 150 से 200 पॉइंट दे दे, वो भी bank Nifty option में, और आपको फॉल्स सिग्नल से भी बचा दे, उसकी एक्यूरेसी 90% से ज़्यादा हो? तो आज की स्ट्रैटेजी कुछ ऐसी ही है। दोस्तों, वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, अंत तक जरूर देखना, बिल्कुल स्किप मत करना। नमस्कार, मैं हूं दीपक और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल magical trading. हमें पता है दोस्तों, आप लोगों को शनिवार का इंतज़ार रहता है और शनिवार को हम लेकर आते हैं bank Nifty option की स्ट्रैटेजी। कई स्ट्रैटेजी हमने ऐसी भी बताई है जिससे आज तक लोग बहुत अच्छा पैसा कमा रहे हैं दोस्तों, लेकिन उन सभी स्ट्रैटेजी में आज की स्ट्रैटेजी कुछ खास होने वाली है, क्योंकि ये आपको 150 से 200 के रेंज में प्रॉफिट दिला सकती है। और सबसे इम्पॉर्टेंट बात है कि वीडियो को लास्ट तक इसलिए देखना क्योंकि हम आपको एक ट्रिक बताएंगे जिससे आपको पहले ही पता चल जाएगा कि आपको इतना प्रॉफिट होने वाला है। एक चीज़ और है दोस्तों, कोई सी भी स्ट्रैटेजी को आप पेपर ट्रेड करिए एटलीस्ट 10 दिन तक। 10 दिन तक पेपर ट्रेड करने के बाद में आपको ऐसा कॉन्फिडेंस हो जाएगा कि उस स्ट्रैटेजी में आप रियल ट्रेड करें, और रियल ट्रेड भी सिर्फ एक लॉट से। जब एक लॉट से आपका हाथ जम गया, फिर धीरे धीरे अपना लॉट साइज बढ़ा सकते हो। और आप लोगों की वैसे ही इतनी डिमांड रही है option trading का कोर्स magical trading की तरफ से, तो हमने magical trading का एप्लीकेशन बना दिया है और उसका लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। उस एप्लीकेशन में आपको दो कोर्स मिल जाएंगे, एक option trading और एक प्राइस एक्शन। अभी दो हज़ार रुपये का डिस्काउंट भी है, तो चूकिए नहीं, जो आपको पसंद है तुरंत परचेस कर लीजिए। दोस्तों, आज की स्ट्रैटेजी हम सबसे पहले बोर्ड पर समझेंगे, उसके बाद ऑन स्क्रीन भी देख लेंगे कि ये स्ट्रैटेजी किस तरह से वर्क करती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की स्ट्रैटेजी। फ्रेंड्स, आज की स्ट्रैटेजी की खासियत ये है कि ये स्ट्रैटेजी हमको फॉल्स सिग्नल से भी बचाती है और इसकी एक्यूरेसी बढ़ जाती है और इसका रेशियो जो हमारा स्टॉप लॉस के साथ में वन इस टू फाइव का होता है, इसलिए ये स्ट्रैटेजी आप लोगों को भविष्य में काफ़ी काम आने वाली है। तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, हमें bank Nifty स्पॉट का चार्ट लेना है। टाइम फ्रेम रखेंगे 15 मिनट का, वेटेड मूविंग एवरेज ले लेंगे 45 पीरियड का और आरएसआई ले लेंगे हम 50 50, ओवरबॉट 50 कर देंगे, ओवरसोल्ड 50 कर देंगे, ओवरबॉट जो रहेगा उसको ग्रीन कर देंगे, ओवरसोल्ड रहेगा उसे रेड कर देंगे। तो ये सेटअप है दोस्तों। ये सेटअप लगने के बाद में हम किस तरह से ट्रेड लेंगे वो बताते हैं, लेकिन सबसे पहले फिर से एक बार बता दें, आप सेटअप ना भूले। bank nifty स्पॉट का चार्ट लेना है, टाइम फ्रेम 15 मिनट का रहना चाहिए, वेटेड मूविंग एवरेज लेना है 45 पीरियड का, आरएसआई ले लेंगे आप 50 50, इसका पीरियड 14 ही रहेगा, लेकिन ओवरबॉट कंडीशन 50 कर देंगे, ओवरसोल्ड कंडीशन 50 कर देंगे, ओवरबॉट को ग्रीन कर देंगे और ओवरसोल्ड को रेड कर देंगे। अब ऐसी कंडीशन जब मिल जाती है तो किस तरह से हमको एंट्री और एग्जिट लेना है वो देखते हैं। फ्रेंड्स, हमने बोर्ड पर इंडिकेटर ड्रॉ किए हैं, हमको एंट्री कैसे मिलेगी? जब भी जब भी ये वेटेड मूविंग एवरेज 45 को नीचे से कोई कैंडल ऊपर की ओर ब्रेक कर दे और क्लोजिंग दे दे, अगर कोई ऐसी कैंडल मिलती है जो इस लाइन को ऊपर जाके क्लोजिंग दे दे, तो हमको क्या करना है, उसका हाई मार्क कर लेना है। अब जब इस हाई को ब्रेक कर दे, आप तुरंत बाय करेंगे और आपको क्रॉस चेक करना है आरएसआई 50 के ऊपर ही होना चाहिए। फिर से एक बार बता दें, वेटेड मूविंग एवरेज 45 की लाइन को नीचे से ऊपर की ओर कैंडल आकर क्लोजिंग दे दे, ब्रेक कर कर क्लोजिंग दे दे, उसका हाई मार्क करना है। उसका हाई जैसे ही ब्रेक किया आप वहां पे बाय कर सकते हैं, क्रॉस चेक करके कि आरएसआई आपको 50 के ऊपर मिलना चाहिए। अब सेलिंग के लिए क्या होता है कि जब भी ऊपर से नीचे की ओर कोई कैंडल ब्रेक कर दे और क्लोजिंग दे दे, तो उस समय उस कैंडल का लो मार्क करना है। अब ये लो का जैसे ही ब्रेकआउट हुआ, आपको सेल सिग्नल कंफर्म हो जाता है, लेकिन क्रॉस चेक करना है आरएसआई 50 के नीचे होना चाहिए। तो ऐसी कंडीशन में आप फॉल्स सिग्नल से बच जाएंगे। ये जो हाई और लो का जो ब्रेकआउट दिया है ये ही फॉल्स सिग्नल से बचाता है। आप 5 से 10 पॉइंट बफरिंग रख सकते हैं, क्योंकि स्पॉट के चार्ट में देख रहे हैं जैसे ही आपको बाय सिग्नल मिलता है आप कॉल ले सकते हैं 300 से 350 के बीच में। अब यहाँ पे स्टॉप लॉस का सबसे इंपॉर्टेंट जो रोल है, यहाँ पे स्टॉप लॉस क्या रहेगा, ये जो कैंडल जिस पर हमने हाई मार्क किया था उसकी पहली वाली कैंडल का लो ये एसएल रहेगा और ये हम स्पॉट के चार्ट में लगा के रखेंगे। हमको जब भी स्पॉट के चार्ट में ये कंडीशन मिलती है कि मार्केट रिवर्स होकर इस एसएल के पास आया तो हम एग्जिट हो जाएंगे। सेम ऐसे ही सेल के सिग्नल में क्या करेंगे, इसकी पहली वाली कैंडल का हाई हमारा एसएल रहेगा। तो एसएल आपको स्पॉट के चार्ट में देखकर इमीडिएट एग्जिट करना होगा। लेकिन दोस्तों ये स्ट्रैटेजी आपको बहुत फाल्स सिग्नल से बचाएगी। कैसे कि जो हमने ब्रेकआउट के बाद भी लो मार्क किया और अगर आप 5 से 10 पॉइंट बफरिंग भी दे देते हैं कि उसके बाद ही हम लेंगे तो भी कोई गलत नहीं है। तो 5 से 10 पॉइंट आप बफरिंग देकर जैसे ही ब्रेकआउट हो तो आप बाई और जैसे ही नीचे ब्रेकआउट हो तो सेल करेंगे। तो ऊपर जब बाई सिग्नल मिलता है तो 300 से 350 का कॉल ले लेंगे और नीचे ब्रेकआउट मिला तो पुट ले लेंगे 300 से 350 के बीच का। तो दोस्तों अब ये स्ट्रैटेजी आखिर प्रॉफिट कितना देती है? ये नॉर्मल आराम से आपको 100 पॉइंट से 200 या 250 पॉइंट का प्रॉफिट आराम से दे देती है। फिर से एक बार बता दें कि वेटेड मूविंग एवरेज जो 45 का है उसको क्रॉस करके ऊपर कोई भी कैंडल क्लोजिंग दे दे तो उसका हाई मार्क कर लेंगे। 5-10 पॉइंट आप बफरिंग भी दे सकते हैं। उसको जैसे ही ब्रेकआउट दिया आप बाय करेंगे और उसकी पहली कैंडल के लो पर स्टॉप लॉस लगाएंगे। सेम ऐसे ही जब नीचे की ओर ब्रेकआउट होता है तो 5 से 10 पॉइंट का बफरिंग लेकर आप सेल कर सकते हैं और उसकी पहली वाली कैंडल के हाई पर आप स्टॉप लॉस लगाएंगे और जो कैंडल पर आप लेने वाले हैं उसके लो पर हॉरिजॉन्टल मार्क कर कर आप ब्रेकआउट का वेट करेंगे। जैसे ही बाय का सिग्नल मिला तो कॉल ले लेंगे 300 से 350 के बीच का और नीचे ब्रेकआउट हुआ सेल मिला तो हम पुट ले लेंगे 300 से 350 के बीच का। और एक चीज़ इसमें अच्छे से याद रखना है कि आरएसआई को क्रॉस चेक करना बहुत ज़रूरी है। बाय सिग्नल में आरएसआई 50 के ऊपर ही रहना चाहिए, सेल सिग्नल में आरएसआई 50 के नीचे ही रहना चाहिए। फ्रेंड्स बोर्ड पर तो समझ लिया हमने, अब ऑन स्क्रीन भी देख लेते हैं ये स्ट्रैटेजी किस तरह से काम करती है। लेकिन कुछ बातें आप लोगों को बता दें, पेटीएम मनी लेकर आया है मात्र दस रुपये का पर ऑर्डर फ्यूचर एंड ऑप्शन। आपको अगर डीमेट अकाउंट ओपन करना है पेटीएम मनी में तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है, वहाँ से डीमेट अकाउंट ओपन करिए और एक महीने के अंदर में आप कोई भी एक ट्रेड करके हमारे साथ हमारे स्पेशल व्हाट्सअप ग्रुप में जुड़ सकते हैं। और अगर आप जीरोधा अपस्टॉक Angel One में डीमेट अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो उसकी लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, वहां से डीमेट अकाउंट ओपन करिए और मात्र एक ट्रेड करके हमारे साथ हमारे स्पेशल व्हाट्सअप ग्रुप में जुड़ जाइए। और अगर आप हमारे साथ में सोशल मीडिया पर जुड़ना चाहते हैं तो टेलीग्राम, इंस्टाग्राम, ट्विटर और फेसबुक का लिंक भी हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ से आप हमारे साथ में सोशल मीडिया पर भी जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों एक चीज़ और भी है, बहुत सारे डुप्लीकेट टेलीग्राम चैनल बना रखे हैं magical trading के नाम से और लोगों से वो पैसे ठगते हैं। हम किसी भी तरह की पेड सर्विस नहीं देते हैं, तो ऐसे फेक चैनल से आप लोग बचिए। अगर आपको टेलीग्राम ज्वाइन ही करना है तो हमारी डिस्क्रिप्शन की लिंक से ही ज्वाइन करिए, क्योंकि इसके अलावा सारे magical trading जो भी चैनल बने हैं टेलीग्राम पे वो सारे फेक हैं। तो चलिए हमने बोर्ड पर समझ लिया, अब ऑन स्क्रीन देख लेते हैं ये स्ट्रैटेजी किस तरह से वर्क करती है। तो चलिए देखते हैं।
फ्रेंड्स, ये हमने bank Nifty स्पॉट का चार्ट लिया, पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है। इंडिकेटर ले लेते हैं moving average. Moving average period रहेगा 45। हम कर देंगे इसको वेटेड और कलर कर देते हैं ब्लू। उसके बाद एक इंडिकेटर और ले लेते हैं आर एस आई। अब हम यहाँ पे सेटिंग में जाकर जो ओवरबॉट कंडीशन 80 है उसको 50 कर देंगे, ओवरसोल्ड कंडीशन जो 20 है उसको भी 50 कर देंगे। ओवरबॉट कंडीशन को हम कर देते हैं ग्रीन, ओवरसोल्ड कंडीशन को कर देते हैं रेड। तो देखिए दोस्तों, अगर हम इसको थोड़ा सा बड़ा करके क्लियरली देखें तो मार्केट क्लोज हो गया है, लेकिन देखें कि ये ऊपर से मार्केट आया, लाइन को क्रॉस किया और क्लोजिंग दे दिया। तो हमने उसके लो पे मार्क किया, पाँच दस पॉइंट का बफरिंग भी आप रख सकते हो। पिछली कैंडल में स्टॉप लॉस लगाया और ये आप देखिए मार्केट क्लोजिंग होने के पहले ही इसने 400 पॉइंट का प्रॉफिट आपको दे दिया है। अगर मार्केट ओपन भी होगा तो वो नीचे की ओर ही होना है उसको। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्लियरली आरएसआई का सिग्नल नहीं मिल रहा है। ऊपर ब्रेकआउट तो हमको मिल गया है वेटेड मूविंग एवरेज का, लेकिन यहाँ पे आरएसआई ने भी 50 के ऊपर हमको सिग्नल दे दिया और हमको यहाँ पे भी स्पॉट के चार्ट में आप देखिए 300-400 पॉइंट का मूव है। 300-400 पॉइंट का मूव बहुत अच्छा माना जाता है। आप ऑप्शन भी ले लेते हो, एटीएम में लेते हो तो 200-250 पॉइंट आपके कहीं भी नहीं गए। अब यहाँ पे देखिए मार्केट जब क्लोजिंग होता है ना, उस समय कुछ लेने का फ़ायदा है नहीं। आप यहाँ पे भी देखिए मार्केट क्लोज हुआ, उस समय हमको ब्रेकआउट मिल रहा है, हम नहीं लेंगे। हमको या तो सुबह मिल जाए या दोपहर तक मिल जाए तो ही हम लेंगे। फिर भी यहाँ पे वो दूसरे दिन अगर ओपन होता है तो ब्रेकआउट दिया है नीचे की ओर, तो नीचे ही मार्केट उठा है। यहाँ पे देखिए लास्ट कैंडल है, हमने नहीं लिया। यहाँ पे हमको क्लियर सिग्नल मिलना चाहिए।
देखिए इस तरह का क्लियर सिग्नल मिलना चाहिए कि मार्केट ने पूरी तरह से ब्रेकआउट दिया है लाइन को। हम थोड़ा सा बफर रख के सेल कर देते हैं, अगर पुट ले लेते हैं तो देखिए 400-500 पॉइंट का पॉइंट प्रॉफिट है यहाँ पे। तो इसी तरह से आप इस स्ट्रेटजी को यूज़ करिए। बस इतना याद रखिए कि मार्केट क्लोजिंग में ये मत लीजिएगा, और डेफिनेटली ये आपको मिनिमम तो 50, लेकिन वैसे ये 100 से ऊपर ही पॉइंट देता है, आपको बहुत अच्छा ये स्ट्रैटेजी प्रॉफिट देगा। आप इस स्ट्रैटेजी का कुछ दिन तक बैक टेस्ट करिए या पेपर ट्रेड करिए, उसके बाद एक लॉट से ट्रेडिंग करिए। ये एक स्ट्रैटेजी आपको छोटे नहीं बड़े-बड़े प्रॉफिट देगा। बड़े हो सकता है किसी दिन ये सिग्नल दे ही ना, जैसे इस, इस तरह का कुछ आ जाता है तो सिग्नल नहीं मिलता है, लेकिन अगर ब्रेकआउट दिया तो इतना मान के चलो वो दूसरे दिन भी आपको देगा, अगर प्रॉफिट तो देगा ही। देखिए अगर आप रुक जाते हैं तो कितना बड़ा प्रॉफिट होता है। तो option trading में होल्डिंग करना टाइम डिके के कारण अच्छा नहीं माना जाता है, इसलिए आपको देखना है कि उसी दिन आपको प्रॉफिट मिल सकता है कि नहीं। मिल सकता है तो बुक करके निकल जाएंगे। और मार्केट के लास्ट आवर्स में हमको ये स्ट्रैटेजी नहीं करनी है। अगर आप होल्डिंग रखने का मन नहीं है तो लास्ट डे में, लास्ट में मोमेंट में आप नहीं लेंगे, लेकिन अगर आप होल्डिंग कर सकते हैं तो दूसरे दिन भी आपको ये प्रॉफिट देगी। तो दोस्तों इस स्ट्रैटेजी में आप प्रैक्टिस करिए, डेफिनेटली आपको बहुत अच्छा, बहुत अच्छा प्रॉफिट देगी।
फ्रेंड्स, हमने आपको बताया था कि एक ट्रिक बताएंगे जिससे आपको पहले ही पता चल जाएगा कि आज एक बड़ा प्रॉफिट होने वाला है। इस स्ट्रैटेजी के साथ हमारी एडीएक्स वाली जो स्ट्रैटेजी है, अगर वो मैच खा जाती है तो आंख बंद कर कर उस दिन आपको बहुत अच्छा प्रॉफिट होने वाला है। अब एडीएक्स की पूरी स्ट्रैटेजी काफ़ी बड़ी है, लेकिन हमने आई बटन में वीडियो डाल रखा है, आप वहां से वो वीडियो देख सकते हैं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करना, दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर भी कर देना और कमेंट्स कर कर बताना कि आप हमारे चैनल पर किस तरह की वीडियो देखना चाहते हैं, किस तरह की स्ट्रैटेजी देखना चाहते हैं। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि इसी तरह की और भी इंटरेस्टिंग वीडियो आपको नोटिफिकेशन पे मिलती रहे। अगली वीडियो लेकर फिर हाजिर हो जाएंगे, तब तक के लिए नमस्कार।